मोदी सरकार सहट कमपनियों को बेच या बंद कर सकती है उर्वरक कपड़ा रसायन और पेट्रो केमिकल फामेसिटिकल और वर्णिज मंत्रालयों के तहट सहट केंद्रिय सारवजनिक शेत्र के उद्गमों के निजीकरन या बंद करने के लिए प्रारंबिक सूची में शामल होनी की संभारना है इसके लिए सरकार गैर रणनीती शेत्रों में उद्गम नीती लागू करने की तयारी कर रही है मामले से जुड़े सूत्रों ने कहा है कि गैर राजनीतिक गैर रणनीतिक शेत्र में लगभग 145 CPACE जिन में एक तिहाई अंततह बंद हो जाएगी बाकी की व्यवहार या इकाईयों का नीजिकरन कर दिया जाएगा जबकि कुछ गैर लापकारी कंपनियों को सारवजनिक शेत्र में रखा जाएगा नीति आयोग सारवजनिक उद्गम विभाग और प्रशासनिक मंत्रालेों के अधिकारियों का एक समुह उन कंपनियों की पहचान कर रहा है जिसका सारवजनिक उपकरम नीति के अनुसार नीजिकरन या बंद किया जाएगा वित्वर्श 2022-2022 की बजट में रणनीति शेत्र की नीति का अनावरण किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि सरकार की चार व्यापक शेत्रों में नियूंतम उपस्तिती है जबकि शेश का नीजिकरन या बंद किया जा सकता है सुत्रों के मताबिक मदरास, फर्टिलाइजर्स और नैशनल फर्टिलाइजर्स सहित उर्वरक मंत्राले के तहट सभी नौ CPAC का नीजिकरन किया जाने की संभावना है देश द्वारा बड़े पैमाने पर उर्वरक आयात को देखते हुए सरकार हाल के वर्षों में घरेलू विनिर्मान को बढ़ाने की कोशिश कर रही है और ये कंपनियां उत्पादों के लिए कैप्टिव बाजार को देखते हुए निजिशेत्र के लिए आकर्शन हो सकती है कपड़ा मंत्राले के तहट आने वाली CPAC के बीच केंदर बिमार नैशनल टेक्स्टाइल कॉपरेशन को बंद करने के लिए जाएगा जिसमें अप्रचलित तकनीकी वाली 23 मिले है वानिजिश मंत्राले के तहट आने वाली दू व्यापारिक कंपनियां बंद हो जाएंगी क्योंकि उनके व्यवसाइब वर्षों से अव्यवारिक हो गए है